Hello guys, welcome to my channel a day with Yasmin. आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी बच्चों का कोल्ड एंड कफ के लिए Homemade Baby massage oil. तो चलिए देखते हैं। ये ऑयल बनाने के लिए पहले हम लोगों को लगेगा पाँच या छः गार्लिक या यानी कि लहसुन का दाना, चार से पाँच क्लोव यानी कि लौंग, ब्लैक क्यूमिन सीड्स यानी कि काला जीरा, कैरम सीड्स यानी कि अजवाइन। लहसुन को हम लोगों को इस तरह से छोटा-छोटा करके चॉप कर लेना है। अब एक पैन लेना है और उसमें तेल डालना है। मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये होममेड सरसों का तेल है। आप लोग अगर दूसरा कोई तेल यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग सरसों का तेल यूज़ करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप लोग घर के बना हुआ सरसों का तेल ही यूज़ करें, मार्केट से ख़रीदा हुआ सरसों का तेल ना यूज़ करें। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ले लिया जितना मुझे ज़रूरत है। तो अभी इस ऑयल में हम लोगों को सारा इंग्रेडिएंट्स डालना है। पहले हम चॉप्ड किया हुआ लहसुन डाल देंगे, उसके बाद बाकी जो काला जीरा है, अजवाइन है एंड लौंग है उसको डाल देंगे। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब इसको गैस में रख के गैस को ऑन करके हाई फ्लेम में रखना है और इसको अच्छे से बॉईल करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे गैस ऑन कर दिया और इसको बॉईल होने के लिए छोड़ दिया है। अब इसको तब तक बॉईल करना है जब तक ये लहसुन का कलर ब्राउन, डीप ब्राउन ना हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ये ऑयल अच्छे से बॉईल हो रहा है, सारा इंग्रेडिएंट्स अच्छे से बॉईल हो रहा है एंड ऑयल के साथ अच्छे से वो मिल जा रहा है। देखिए लहसुन का कलर अब चेंज होते जा रहा है और जब तक ये डीप ब्राउन हो जाएगा तब हम लोग इसको बंद कर देंगे। आप लोग ये ऑयल बना के पूरा विंटर तक स्टोर करके रख सकते हैं और इसको डेली यूज़ कर सकते हैं आराम से। इसको बस हल्का सा गर्म करना है डेली और इसको बेबी के ऊपर अप्लाई करना है। इसमें इससे बेबी को कोल्ड या कफ से बेबी को बहुत राहत मिलेगा और बहुत आराम मिलेगा। बीच-बीच में हम लोग को ऑयल को अच्छे से शेक करना है ताकि सारा इंग्रेडिएंट्स अच्छे से इसके अंदर बॉइल्ड हो। अब देखिए लहसुन का कलर पूरा ब्राउन हो चुका है। तो अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। मैंने गैस को बंद कर दिया। इसको थोड़ा सा हल्का गर्म होने के लिए छोड़ दिया। जैसे ही वो हल्का गर्म हो जाएगा हम बेबी को अप्लाई करने के लिए ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। आप लोग ये स्ट्रेन करके रख सकते हैं, इसको दो महीना तीन महीना के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और ये यूज़ कर सकते हैं। आप लोगों को अगर ये वीडियो यूज़फुल लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा बाकी मॉम्स के साथ एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.